पूर्व मंत्री जीतू पटवारी अपने विवादित TWEET को लेकर एक बार फिर सुर्खियों में हैं। इस बार उन्होंने पीएम मोदी के विमान के अंदर की गलत तस्वीर पोस्ट की है और कई दावे भी किए हैं। तो वहीं पीआईबी फैक्ट चेक टीम ने जीतू के दावों को सिरे से खारिज कर दिया है। पीएम मोदी को घेरने के चक्कर में जीतू पटवारी खुद घिरते हुए नजर आ रहे हैं और उनके TWEET को लेकर उनकी जमकर किरकिरी हो रही है। देखिए खास रिपोर्ट। कांग्रेस नेता और पूर्व मंत्री जीतू पटवारी यूं तो अपने बयानों से हमेशा सुर्खियों में रहते हैं, लेकिन इन दिनों विवादित TWEET को लेकर वो विरोधियों के निशाने पर हैं। इस बार मोदी समर्थकों ने ट्विटर पर उनकी जमकर क्लास ली। दरअसल उन्होंने एक विमान के लग्जरी इंटीरियर की तस्वीर शेयर की थी। उसमें जीतू ने दावा किया था कि ये तस्वीर पीएम मोदी के एयरक्राफ्ट के अंदर की है। कुछ ही समय में जीतू पटवारी का TWEET सोशल मीडिया पर वायरल होने लगा। हजारों लोगों ने उसे शेयर किया, लेकिन जैसे ही पीआईबी फैक्ट चेक टीम की नजर इस TWEET पर पड़ी तो दूध का दूध और पानी का पानी हो गया। पीआईबी की टीम ने पटवारी के दावे को गलत पाया। जीतू पटवारी ने क्या कुछ लिखा था, आइए आपको सुनाते हैं। चाय वाले पीएम राव से कांग्रेस के विधायक जीतू पटवारी ने एक TWEET में लिखा था, रेल बिक गई, चाय का क्या? अरे भाई, पीएम साहब चाय वाले की पृष्ठभूमि से आते हैं तो क्या हुआ? हम उन्हें जब ज्यादा सुविधाएं दे देंगे तभी तो वे भारत को विश्व गुरु बनाएंगे। प्रधानमंत्री के विमान के अंदर से दर्शन। वहीं अब BJP को एक बार फिर बैठे बिठाए मुद्दा मिल गया है। इंदौर BJP शहर अध्यक्ष गौरव रणदिवे ने मंत्री जीतू पटवारी पर जुबानी हमला बोलते हुए कहा कि इस वक्त जीतू पटवारी जयवर्धन सिंह और नकुल नाथ से पार नहीं पा रहे हैं, लिहाजा अपना फ्रस्ट्रेशन ट्विटर पर निकाल रहे हैं।
अभी कल मध्य प्रदेश के पूर्व उच्च शिक्षा मंत्री और कांग्रेस के नेता जीतू पटवारी ने एक TWEET किया था। माननीय प्रधानमंत्री जी को लेके उन्होंने एक प्लेन का फोटो TWEET किया था जो कि बाद में गलत निकला। जीतू पटवारी ने उसे डिलीट किया। इससे पहले भी हमारी बेटियों को लेके एक अभद्र TWEET जीतू पटवारी ने किया था, जिसको बाद में डिलीट भी किया उन्होंने। मुझे लगता है कि जीतू पटवारी इस समय बड़े फ्रस्ट्रेशन के दौर से गुजर रहे हैं। नकुलनाथ और जयवर्धन सिंह से वो पार नहीं पा पा रहे हैं और कांग्रेस का ये जो आंतरिक कलह है वो उनके फ्रस्ट्रेशन के रूप में निकल रहा है। जीतू पटवारी जी को थोड़ा सा अपना मानसिक संतुलन संभालना चाहिए और बार-बार इस तरह झूठी अफवाहें फैलाने से बचना चाहिए।
आपको बता दें कि ये फोटो एक प्राइवेट ड्रीमलाइनर विमान का है, जिसे बोइंग 787 की ओर से मॉडल किया गया है और ये प्रधानमंत्री के एयरक्राफ्ट का नहीं है। वहीं मामले को बढ़ता देख जीतू पटवारी को वो TWEET अपने आधिकारिक अकाउंट से डिलीट करना पड़ा।
आपको बता दें कि इससे पहले भी पीएम मोदी को घेरने के चक्कर में बेटियों को लेकर विवादित टिप्पणी जीतू पटवारी ने कर दी थी। उसके बाद जीतू की खूब किरकिरी हुई थी। Bureau report, MP news, Indore.